हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्क्रीत से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आप तक महुचाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महत्वपूर्ण जानकारियों का आनंद उठाइए काशी पंचांग के अनुसार आज दिनांक 19 मार्च 2022 दिन शनिवार है शक समवत 1943 विक्रम समवत 2078 आज चैत्रमास के कृष्ण पक्स के प्रतिपदाति थी दिन में 12 बच कर 13 मिनट तक रहेगी उसके बाद द्वितियाति थी रहेगी नक्सात्रहस्त रात में 12 बच कर 28 मिनट तक है उसके बाद शित्रानक सत्र है सुरिवदय 6 बच कर 2 मिनट पर होगा जबकि सुरियास्त 5 बच कर 15 मिनट पर होगा आज कृष्ण वस्त्रधारण और इश्टिका निर्माण के लिए मुहुर्थ है आज से चैत्रमास शुरू हो रहा है महीने के पहले पक्स या निकृष्ण पक्स में पंचमी तिति की हानी है इसलिए ये पक्स सिर्फ 14 दिनों का ही है इस पक्स में पढ़ने वाले व्रत तेवहार की बात करें तो आज रंगों का तेवहार होली है शास्त्र के नियमों के नुसार आज रंग की होली धुरेडी का पर्व काशी के अलावा पूरे देश में हर्शुलास के साथ मनाया जाएगा आज होलिका के भस्म को माथे पर लगाते हुए आने वाले समवस्तर की कुशलता की मंगल कामना की जाएगी भारतिय सनातन संसकारों में ये पर्व अपने आप में निराला है इस दिन अपने पराय का भेद मिट जाता है सेवक सरकार का अंतर पट जाता है सभी एकता मिलन और आपसी सदभाव के साथ सभी प्रकार के सामाजिक बंधनों को तोड़ कर एक दूसरे पर रंग अभीर गुलाल लगाते हैं इसके अलावा संकष्टी गणे चतुर्ती वरत कामान 21 मार्च सुमवार को होगा रंग पंचमी का वरत 22 मार्च दिन मंगलवार को मनाया जाएगा और इसके साथ ही होली का हुड़दंग समाप्त हो जाएगा श्रीशीतलाश्चमी का वरत 25 मार्च शुक्रवार को मनाया जाएगा पाप मोचनी काद्रशी वरत कामान 28 मार्च दिन सुमवार को है 29 मार्च दिन मंगलवार को बढ़वा मंगलपर्व मनाया जाएगा भावम परदोश व्रत भी 29 मार्च को ही होगा जबकि मास्त शिवरात्र का पर्व दिनांक 30 मार्च दिन बुधवार को होगा श्राद की अमावस्या 31 मार्च दिन गुरुबार को है जब कि स्नानदान की अमावस्या 1 अप्रेल दिन शुक्रवार को है ये समवस्थर 2078 का अंतिम पकवाड़ा है इसके साथ ही चांद्र समवस्थर 2078 समाप्त हो जाएगा आग शनिवार है और शनिवार के दिन पूरा दिशा की यात्रा नहीं करने चाहिए शनिवार को घर से निकलने से पहले अधरक खाना चाहिए तो ये थाज का पंचांग धर्मा और संस्कृत से जुड़ी महत्तो पुर्ण जानकारियों के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर